Hello everyone, welcome to my channel. देखिए आज मैं आपके लिए ये वाला पोचो लेके आई हूँ, जिसे मेरी एक सब्सक्राइबर है आंचल जी, उन्होंने मुझसे पूछा था। तो देखिए ये है ना, मैंने ना दो, एक से दो साल की बच्ची के लिए बनाया है। तो ये मैं ना पहले ही बना के अपलोड कर चुकी हूँ वीडियो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट दोनों में मिल जाएगा। तो अगर आपको है ना ये जो वीडियो है इसके एंड में भी इसकी है ना आपको लिंक मिल जाएगा और वहाँ पे से भी आप देख सकते हैं। तो देखिए ये सब है ना मैंने देखिए बना लिया था पहले ही, जिसमें मैंने ना बाद में ये डिज़ाइन बनाया है। तो अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना, जिससे जो मैं हर रोज़ एक वीडियो डालती हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और बहुत सारी वीडियो बहुत सारे लोगों को बहुत पसंद आ रही है। अगर आपको भी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए मिलते हैं। अब मैं आपको बता देती हूँ कि है ना ये बनाने के लिए क्या करना है। तो देखिए आप है ना ये पूरा कर लेंगे, उसके बाद है ना ये जो हमने गला बनाया था, पहले हम इस गले पे डिज़ाइन बना लेते हैं। तो अगर आपको ये गला है ना थोड़ा बड़ा लगता है तो आप इसे ना मैं आपको बता दूंगी कि इसे छोटा कैसे करना है, और अगर छोटा है तो बड़ा कैसे करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में ही बता दूंगी। तो देखिए अब हम इसे बनाने के लिए मैंने ये दूसरे कलर की ऊन ले ली है और मैंने इसमें क्या किया है, ये अच्छे से ना इसमें नॉट लगा दी है और दो चैन ले ली है। फिर मैंने आगे वाली चैन में डाला, एक डबल क्रोशिया बनाया, फिर आगे वाली चैन में डालूंगी और एक और डबल क्रोशिया बनाऊंगी। ऐसे ही मैं क्या करूंगी, हर एक चैन में डालते हुए एक एक डबल क्रोशिया बना लूँगी। तो ऐसे ही मैं ना ये जो हमारा गला है इसके ना चारों तरफ बना लूँगी, एक एक है ना डबल क्रोशिया हर एक चैन में डालते हुए। और जो ये हमारे ये आएगा ना इसमें हमें चार डबल क्रोशिया बनाने हैं और फिर से हम सारे में फिर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और इधर फिर से चार डबल क्रोशिया। तो ऐसे हमें ना ये पूरा कर लेंगे, फिर मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए मेरा पूरा हो गया है और अब हम यहाँ पे लास्ट तक आ गए, जहाँ पे मैंने दो चैन ली थी वहाँ पे डाल के इसे ना मैं जॉइंट कर दूँगी। और जॉइंट करने के बाद है ना दो चैन लूँगी। और अब हम देखिए मुझे क्या करना है, ये जो मेरा पहला डबल क्रोशिया है उस पर हम इधर से ऐसे क्रोशिया डाल के इसका फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। जो हम है ना ये आगे की साइड से लेते हैं वो फ्रंट पोस्ट होता है, जो हम ये इस तरह से पीछे की साइड से दूसरा जो होगा वो हम ऐसे पीछे की साइड से लेंगे, ये बैक पोस्ट होता है, यानी कि बैक डबल क्रोशिया और ये फ्रंट डबल क्रोशिया। तो ये हम देखिए आगे की साइड से इस तरह से डाल के हम इसे यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे। जब आप इसे बनाएंगे ना तो आप इसे ना आराम से समझ सकते हैं और बना भी सकते हैं।
तो देखिए ये मैं एक को है ना आगे की साइड से बना रही हूँ और एक को मैं पीछे की साइड से बना रही हूँ। ऐसे ही हमें ना ये पूरी की पूरी लाइन बनाएंगे, यानी कि जो हमारा ये गोल हमारा गला बना हुआ है ना, ये हमें ना पूरा का पूरा ऐसे ही बना लेंगे। ये देखिए, ये एक हम पीछे की साइड से ले रहे हैं और एक हम आगे की साइड से। तो ऐसे ही हम हर एक डबल Crochet में करते हुए यहाँ तक ले आएंगे। फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये मैंने ना पूरी लाइन बना ली और ये देखिए हमारा गला आपको दिख रहा होगा कि इस तरह का हो गया। अब मैं आपको बताती हूँ, अगर ये बड़ा हो जाता है तो हम क्या करेंगे। हम है ना जिसके लिए भी बना रहे हैं पहले उसे पहना के देख लेंगे। अगर हमें ये बड़ा लगता है तो हम क्या करेंगे, ये दो है ना जैसे डबल क्रोशिया, तो हम ये आगे का पोस्ट जो है वो दोनों में ले लेंगे। जैसे हम एक डबल क्रोशिया में लेते थे ना, ऐसे हम दोनों में इस तरह से लेके बना लेंगे। तो ये हमारा गला छोटा हो जाएगा और पीछे का भी हम इसी तरह से दो में लेके बना लेंगे। और फिर हम, हमें ये जितना छोटा करना है उतना हम आगे तक ऐसी बना लेंगे। मेरे लिए ये इतना ही ठीक था, मैंने सिर्फ आपको इसलिए बताया है कि कभी-कभी हमारा गला है ना बड़ा हो जाता है तो हम उसे छोटा करने के लिए हम क्या करेंगे। तो इस तरह से ना हम इसे ना बना लेंगे तो आपका गला भी छोटा हो जाएगा। मैं आपको सिंपली जैसे मुझे बनाना था मैं वैसे ही बना रही हूँ। तो ये हमारा यहाँ तक हो गया। और अब हमने जहाँ पे दो चैन ली थी ना, वहाँ पे डाल के इसे इस तरह से जॉइंट कर लेंगे और फिर से दो चैन ले लेंगे। अब हमें क्या करना है, जो हमने आगे की साइड से लिया है डबल क्रोशिया वो हम आगे की साइड से लेंगे और जो हमने पीछे की साइड से लिया है उसे हम पीछे की साइड से ही लेंगे, यानी कि बैक उससे ही हम इसे बनाएंगे। और देखिए ये आगे की साइड है तो ये हम आगे की साइड से लेंगे और जो पीछे की साइड है उसे हम पीछे की साइड से ही लेंगे। ऐसे ही हम ये वाली लाइन यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे। मैंने इसमें ना ये तीन लाइनें ही बनाई हैं क्योंकि मुझे इतना ही अच्छा लग रहा था। अगर आपको ये ना और बड़ा बनाना है तो आप इसमें पाँच या छः लाइनें बना सकते हैं, तो वो जो मुड़ने वाला होता है वो वाला गला बन जाएगा। ये मैंने देखिए इसमें तीन बनाई है, आप इसमें ज़्यादा भी बना सकते हैं। तो ये मैं पूरी तीन लाइन करके फिर मैं आपको दिखा देती हूँ। अब हम इसमें ना मिनट मैं आपको दिखा देती हूँ, वो मेरा पूरा हो गया। अब हमें क्या करना है, मैं आपको है ना ये मेरा हीट हो गया था तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि हमें है ना अब इसके नीचे की साइड में बना रही हूँ मैं, जो ये नीचे की साइड है ना उसमें डिज़ाइन बना रही हूँ। वो हमारा गला पूरा हो गया था। अब हम ये ना नीचे की साइड में जो हमें डिज़ाइन बनाना है मैं वो बना रही हूँ। उसके लिए हमने जहाँ पे ये बंद किया था वहीं पे डाल के ना ये ब्लैक कलर की ऊन जॉइंट कर ली। और जॉइंट करने के बाद हम इस तरह से तीन डबल चैन ले ली, पास से दिखा देती हूँ मैं आपको। और ये तीन चैन लेने के बाद ये देखिए फर्स्ट वाली चैन में डाल के फिर से हमने चैन के ऊपर इसके Crochet के ऊपर रहने दिया उनको, और ये तीन बार हमने ऐसे ले लिया और तीनों को हमने इस तरह से एक साथ निकाल लिया। फिर से हम इस एक चैन लेंगे और ये इस तरह से खींचेंगे और ये इसी चैन में डालते हुए ये देखिए एक बार ले लिया था हमने Crochet के ऊपर, ये दो हो गए और हम फिर से इसमें डालेंगे ये तीन और तीनों को हम एक साथ निकाल देंगे इस तरह से। फिर हम इसमें एक चैन लेंगे और फिर से हम इसमें ना इस तरह से खींच के एक बार हो गया ये Crochet के ऊपर, फिर हम फिर से इसे डालेंगे, इसे खींचेंगे और ये दो हो गया, फिर से हम डालेंगे और फिर से हम इसे इस तरह से Crochet पे रहने देंगे और ये एक साथ निकाल लेंगे। तो हमने ये तीन पफ बना लिए हैं। अब हमें क्या करना है, जहाँ पे हमने शुरू वाला पफ बनाया था ना उसी चैन में डाल के इसे जॉइंट कर लेंगे हम इस तरह से। ये हो गया। देखिए ये हमारा कुछ इस तरह से बन के ना तैयार हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, ये देखिए एक चैन हो गई और इसमें हमें दो चैन और बनानी है, वो मैं आपको है ना थोड़ा पास से दिखा देती हूँ अभी। देखिए ये हमारे तीन हमने ऐसे बनाए और देखिए ये मैंने कुछ बना लिए हैं। फिर हमें आगे क्या करना है वो मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए वो एक चैन ले ली थी और दो चैन हमने इसमें और बना ली और आगे वाली जो हमारी ये तीन चैन बनाई हुई थी ना इसमें डाल के हम इसे इस तरह से जॉइंट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम इसमें से निकाल लेंगे सिंपल Crochet से। फिर से तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेके जैसे ये हमने पफ बनाया है ना तीन, ऐसे ही हम इसमें बनाएंगे। अब देखिए ये एक बार हो गया, अब हम इसमें फिर से डालेंगे, दो हो गया, फिर से हम डालेंगे ये तीन हो गया और ये तीन को हम एक साथ ही निकाल लेंगे इस तरह से। फिर से हम इसे ना धागे ऊन को खींचेंगे और ये इस चैन में डालते हुए फिर से तीन बार हम लेंगे ऊन को हम Crochet के ऊपर और तीनों को इस तरह से निकाल देंगे। फिर से हम इसे खींचेंगे और इसमें भी हम इसी तरह से तीन बार ऊन को Crochet के ऊपर लेंगे और इसे इस तरह से निकाल देंगे। तो देखिए ये हमारा है ना तीन हो गए। अब हमें क्या करना है, जो हमारा लास्ट वाला था इसमें डाल के इसे इस तरह से जॉइंट कर लेना है। और जॉइंट करने के बाद अब हम यहाँ पे एक, दो, ये तीन तीन चैन ले ली और तीन चैन लेके ये हमने आगे वाले में डाल के इस तरह से जॉइंट कर दिया। अब हम यहाँ पे फिर से तीन चैन लेंगे, फिर से तीन पफ बनाएंगे और लास्ट वाले में जोड़ के हम फिर से यहाँ पे ऐसे ही बना के, जैसे हमने ये डिज़ाइन बनाया है ना, ऐसे ही हम आगे तक बनाते जाएंगे। जब आप इसे बनाएंगे तो ये बहुत आसान है और आप बहुत ही आसानी से इसे बना भी लेंगे। इसे ना पूरे के इसको बनाने में मुझे ना बहुत कम टाइम लगा है। मैंने ये एक दिन में ही पूरा कर लिया था, जिसमें मुझे ना बीच-बीच में उठना भी पड़ा था। तो ये ना आप बहुत आसान है और आप बहुत आसानी से इसे ना बना भी लेंगे। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं हर कमेंट का जवाब देती हूँ। अगर आपको इसमें ना कुछ भी लगे कि आपको नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपका जवाब दूंगी और आपको ना बनाने में ना हेल्प भी करूंगी कि इसे ना बनाने में कोई दिक्कत आएगी तो मैं आपको बताऊंगी। तो ये देखिए, ये लास्ट में हमने यहाँ पे तीन चैन ले ली और इसे भी हम यहाँ पे आगे डाल के ना जॉइंट कर लेंगे। ऐसे ही हमें ना मैंने ये पूरी की पूरी लाइन बना ली है। और ये बनाने के बाद जहाँ से हमने शुरू किया था ना वहीं पे डाल के हम इसे अब बंद कर देंगे। ये देखिए, ये हमने जॉइंट कर लिया यहाँ पे, जहाँ से हमने शुरू किया था वहीं पे। फिर से हम इसमें डाल के ना इस तरह से इसे पक्का कर रहे हैं और यहाँ पे हम इस उनको कट कर देंगे। तो देखिए, ये कट करने के बाद है ना मैं आपको दिखाती हूँ कि ये पूरा बन के कैसा लगा है। तो देखिए, ये मैंने इसमें ना झालर ये छोटी-छोटी बनाई है। ये बनने के बाद है ना ये और भी सुंदर लग रहा है। ये कैमरे में उतना अच्छा कैप्चर नहीं हो पा रहा है, लेकिन रियल में ये बहुत सुंदर लग रहा है। तो देखिए, आप इसे बनाइए। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, जिसमें मैं ना आपको बहुत यूज़फुल होती हैं और आपको भी पसंद आएंगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों को वो पसंद आ रही हैं। Thanks for watching and enjoy this video. मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। बाय।